बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस जीहां आज बात करेंगे हम सभी की चहीते शुक बिग बॉस की जीहां बिग बॉस 15 जल्दी टीवी पर 10 तक देने वाला है साथी अफवाओं का बाजार भी गरम हो गया है कि इस बार कौन साथ सेलिबरिटी बतोर कंटेस्टिंट आने वाला है बिग बॉस के घर में जीहां साथी एक फैन लिस्ट भी बनी है जिसमें खत्रो के खिलारी के कुछ ऐसे कंटेस्टिंट रह चुके है जिने लोग देखना चाते हैं बिग बॉस 15 में तो आईए हम आपको बताते हैं ऐसे कौन से रह चुके है कंटेस्टेंट खत्रों के खिलाडी में जिसे लोग दिल से चाहते हैं कि वो बिक बॉस पंदरा के घर में एंट्री ले सबसे पहले बात करेंगे शबीर आलू वालिया की जिहां शबीर आलू वालिया एक जाना पहचाना चेहरा है टेलिविजन का जो एकता कपुर के काफी शोज में नजर आ चुके है और जो की एक विनर भी रह चुके है खत्रों के खिलाडी के जिहां इन्हें भी लोग देखना चाते हैं बिग बॉस के घर में जिसके बाद बात करेंगे दयानन शेटी की हम सभी के चहीते दया जिहां CID को कौन नहीं जानता CID में बतौर दया जो आते हैं दयानन शेटी उनने भी लोग देखना पसंद करेंगे बिग बॉस 15 में जिसके बाद बात करेंगे famous choreographer पेशे से एक choreographer है लेकिन बहुत ही शांत और composed है तो इन्हें भी लोग देखना पसंद करेंगे कि आखिर ये बिग बॉस की चुनोतियों को किस तरीके से लेंगे जिसके बाद बात करेंगे करन वाही की दे चॉकलिटी बॉई करन वाही जिहां जो बहुत popular है इन्हें भी ल लॉक डाउन के दौरान काफी मदद की लोगों की लेकिन अब लोग असल जिंदगी में आखिर गुर्मी चौदरी कैसे है ये भी देखना चाहते है जिसके बाद बात करेंगे आशान नेगी की जिहां ये भी खत्रों के खिलाडी में आ चुकी है as a contestant इन्हें लोग देखन चाहेंगे कि बिग बॉस के घर में ये बिग बॉस के कमांज किस तरीके से लेंगी जिसके बाद बात करेंगे बेबाग होद अधित्या नाराइन की जिहां अधित्या नाराइन को कौन नहीं जानता अपनी बेबाग की के लिए वो बहुत फेमस है साथी उनका sense of humor भी कमाल ह तो देखना काफी दिल्चस्प होगा कि वो बिग बॉस के घर में किस तरीके से सबको हसाएंगे गुद गुदाएंगे या फिर अपना गुसा दिखाएंगे जिसके बाद बात करेंगे अविका गौर की जी हाँ अविका गौर यानी हमारी छोटी सी आनंदी चोकी हो चुक रह चुकी सना मकबूल की जी हाँ ये भी एक ऐसा चेहरा है जिने लोग देखना पसंद करेंगे बिग बॉस के घर में तो ये तो वक्त ही बताएगा इनमें से कौन आएगा कौन नहीं साथी आप हमारे साथ बने रहेए क्योंकि हम आपको देती रहेंगे बिग बॉस की ले ना भुले धन्यवाद